स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel cgpscin में। दोस्तों, जैसा कि एग्जाम की घड़ी नज़दीक है, कुछ ही दिन बचे हैं जो आपके भविष्य का निर्धारण करेंगे, आपकी भविष्य की दिशा और दशा तय करेंगे। ठीक है, तो ये जो सेशन हो रहा है, इससे पहले मैंने छत्तीसगढ़ी भाषा पर प्रश्न अपलोड किए थे। आज हम लोग भारत की भौगोलिक स्थिति पर जो है वो महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आए हैं। ये टॉपिक वाइज क्वेश्चन है दोस्तों, तो एक टॉपिक पढ़िए और उसका आंसर लगाइए तो आपका वो पूरा टॉपिक से जो है वो क्वेश्चन पूरा क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो आज का जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो एक क्वेश्चन में बहुत सारे प्रश्न छुपे हुए हैं, बहुत सारे प्रश्नों के आंसर आपको मिलेंगे। तो चलिए लगाते हैं प्रश्न। प्रश्न लगाइए, जितना ज़्यादा आप टेस्ट अटेम्प्ट करेंगे, जितना ज़्यादा क्वेश्चन लगाएंगे, उतनी ज़्यादा आपकी जो है वो प्री क्लियर करने की संभावना जो है वो बढ़ जाएगी। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। बांग्लादेश की सर्वाधिक सीमा भारत के पश्चिम बंगाल राज्य से लगती है। ठीक है, तो बांग्लादेश की सर्वाधिक सीमा बिल्कुल पश्चिम बंगाल राज्य से लगती है, बिल्कुल सही कथन है ये। सेकंड है, बांग्लादेश की न्यूनतम सीमा भारत के असम राज्य से लगती है। तो बांग्लादेश की न्यूनतम सीमा जो है दोस्तों वो लगती है आपका मिजोरम से। ठीक है, एक सेकंड रुकिएगा, कहाँ से लगती है? तो ये लगती है आपका मिजोरम से दोस्तों, मिजोरम। ठीक, तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, सेकंड स्टेटमेंट गलत है। ठीक, तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, उपयुक्त में से कौन सा या कौन से कथन सत्य हैं। तो यहाँ पर पहला सत्य है, तो ऑप्शन केवल एक हो जाएगा, केवल एक जो है वो सही है। ठीक है, ये आप मैप में इसको आराम से देख सकते हैं दोस्तों, ये मैप है, है ना। इस मैप में देखिए बांग्लादेश, ये बांग्लादेश है हमारा, और ये बांग्लादेश की अधिकतम सीमा जो है ये पश्चिम बंगाल है। ये वाला क्षेत्र जो है ये पश्चिम बंगाल है, और ये पश्चिम बंगाल से पूरा लगा हुआ है ये क्षेत्र। और सबसे कम सीमा दोस्तों ये मिजोरम के साथ बनाती है, असम के साथ नहीं। असम से ये दो जगह, यहाँ पर सीमा रेखा निर्धारण करती है और यहाँ पर जो है वो सीमा रेखा का निर्धारण करती है। तो दो जगह है, यहाँ पर और यहाँ पर। तो ये अधिक है मिजोरम, मिजोरम से, मिजोरम सबसे कम सीमा रेखा बनाती है। ठीक, तो इसको आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। ऐसा कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जो एक से अधिक राज्यों के साथ स्थित है? ऐसा कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जो एक से अधिक राज्यों के साथ स्थित है?
पहला जम्मू कश्मीर, फिर है लद्दाख, फिर है चंडीगढ़ और फिर है पुडुचेरी। तो इसका सही आंसर है दोस्तों पुडुचेरी। पुडुचेरी आपको पता है तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और जो है वो केरल में स्थित है। मैंने यहाँ पर मैप में आपको दर्शा भी दिया है, देखिए ये आंध्र प्रदेश के साथ, ठीक, ये है तमिलनाडु के साथ और ये है केरला में, ठीक। यहाँ पर पुदुचेरी और कराईकल, यहाँ पर यनम, यहाँ पर माहे जिला जो है वो केरल के अंतर्गत पड़ता है। तो ये एक से अधिक तीन राज्यों के साथ, तीन राज्यों में स्थित है, वो है पुडुचेरी। तो पुडुचेरी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के पूर्वतम व पश्चिम पश्चिमतम बिंदु पर सूर्योदय व सूर्यास्त के समय में एक घंटा संतावन मिनट बारह सेकंड का अंतर है। बिल्कुल सही कथन है दोस्तों। एक घंटा आप जानते हैं अरुणाचल प्रदेश किबिथू, वलांगू और गुजरात के सरक्रिक जो है वहां पर गुहार मोती जिसको कहा जाता है, दोनों के अगर देशांतरी विस्तार की बात की जाए तो एक घंटा संतावन मिनट का अंतर पाया जाता है। नेक्स्ट कह रहा है भारत का वह बिंदु किबिथू जहां सर्वप्रथम सूर्योदय एवं सूर्यास्त होता है। बिल्कुल सही बात है, किबिथू में ही सर्वप्रथम सूर्योदय और सर्वप्रथम सूर्यास्त होता है। क्वेश्चन नंबर स्टेटमेंट थ्री है, भारत का वह बिंदु सरक्रीक है जहां सबसे बाद में सूर्योदय व सबसे बाद में सूर्यास्त होता है। ये भी बिल्कुल सही कथन है। तो सत्य कथन बताना है दोस्तों, तो ऑप्शन डी उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर होगा। निश्चित तौर पे तीनों ही कथन यहाँ पर सही हैं। ठीक, अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है भारत की कुल जलीय सीमा सात हजार पाँच सौ सोलह दशमलव छह किलोमीटर है। बिल्कुल। दूसरा है भारत की स्थलीय सीमा पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है। तो ये बिल्कुल सही है दोस्तों। भारत की कुल जलीय सीमा की बात करें तो जलीय सीमा, कुल जलीय सीमा पूछ रहा है यहाँ पर, सिर्फ जो मुख्य भाग है भारत के, मुख्य भाग की जलीय सीमा नहीं पूछ रहा है। मुख्य भाग की जलीय सीमा इकसठ सौ किलोमीटर है और कुल जलीय सीमा सात हजार पाँच सौ सोलह दशमलव छह किलोमीटर है। तो ये कुल जलीय सीमा है, तो यहाँ पर बिल्कुल सही है। अगर मुख्य भूमि की जलीय सीमा आती तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाता। भारत की स्थलीय सीमा की बात करें पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। तो कौन सा सही है? कथन एक एवं दो दोनों सही है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, एक व दो दोनों सही हैं। ठीक है, सही सत्य कथन पूछा है जी बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से मिलाइए।
सूची एक को सूची दो से मिलाइए। सूची एक में भारत का गोलार्ध, भारत का अक्षांशीय विस्तार, भारत का देशांतरी विस्तार, भारत का देशांतरी गोलार्ध और भारत का कटिबंध। तो भारत का गोलार्ध दोस्तों, भारत कौन से गोलार्ध में स्थित है? तो एग्जैक्ट अगर हम लोग बात करें तो भारत जो है वो उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। कहाँ पर? उत्तर पूर्वी गोलार्ध में। भारत के अक्षांशीय गोलार्ध की बात करें तो भारत का अक्षांश, अक्षांश रेखा जो लैटिट्यूड की बात की जा रही है यहाँ पर, तो अक्षांशीय रेखा ये उत्तरी गोलार्ध में है दोस्तों, ठीक है। और भारत का देशांतरीय गोलार्ध है, देशांतरीय गोलार्ध वो पूर्वी गोलार्ध में स्थित है और भारत का कटिबंध उष्ण कटिबंध व उपोष्ण कटिबंध क्षेत्र में आता है। तो एक चार हो गया, दो तीन हो गया, ए चार, ए फोर, बी थ्री, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। देखिए हम लोग बात करें तो ये जो मध्य में रेखा गुजरती है उसको कहा जाता है दोस्तों भूमध्य रेखा। क्या कहते हैं? भूमध्य रेखा, है ना, भूमध्य रेखा। और ये भूमध्य रेखा के उत्तर साइड जितनी भी रेखाएं खींची गई है, चाहे ये है, चाहे ये है, चाहे ये है, ये उत्तरी अक्षांश कहलाता है। और ये नीचे वाली जो रेखाएं हैं वो दक्षिणी अक्षांश कहलाती है। ये सारी रेखाएं जो हैं, ठीक। अब भारत जो है देखिए एशिया महाद्वीप में यहाँ पर स्थित है भारत, तो ये जितनी भी अक्षांश रेखाएं हैं ये अक्षांश रेखाएं उत्तरी अक्षांश रेखाएं होंगी, ठीक है। तो गोलार्ध अगर पूछेगा भारत का गोलार्ध, देखिए ये जो जीरो जीरो डिग्री पर स्थित है, ये वाला भाग जो देख रहे हैं, ये देखिए जीरो डिग्री पर जो स्थित है, ठीक, ये GMT Greenwich mean time London से होकर जो गुजरती है ग्रीनविच मीन टाइम, इसके इस तरफ जो भाग है दोस्तों वो पूर्वी देशांतर कहलाता है, पूर्वी भाग कहलाता है, और इधर वाला भाग जो है वो पश्चिमी देशांतर कहलाता है, ठीक है, पश्चिमी देशांतर। तो यहाँ पर यदि हम लोग बात करें देशांतरी रेखाओं की, तो देशांतरी रेखाएं कौन सी है? पूर्वी। तो यहाँ पर भारत का गोलार्ध कौन सा हो जाएगा? देखो दोस्तों ये है उत्तर और ये है पूर्व, तो उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, ठीक है। भारत कहाँ पर है? उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक। अगर बात करें अक्षांशीय जो रेखा है कहाँ पर है, तो ये उत्तरी गोलार्ध में, सभी ये पूरी की पूरी कहाँ पर है? उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, ठीक, इस प्रकार से। और देशांतरी रेखाएं कौन सी है? तो ये पूर्वी देशांतरी रेखाएं हैं, है ना, पूर्वी देशांतरी रेखाएं। तो कौन से गोलार्ध में है? पूर्वी गोलार्ध में। मेरे ख्याल से आप सभी लोग समझ गए होंगे इसको, ठीक। ये उत्तर पूर्व वाला क्षेत्र है, ये सभी रेखाएं उत्तरी गोलार्ध में हैं और ये सभी रेखाएं उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है, सॉरी पूर्वी गोलार्ध में है। ओके, चलिए तो आगे बढ़ते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर छह की बात करें, वे राज्य जो जलीय व स्थलीय दोनों सीमा का निर्धारण करते हैं। वे कौन से राज्य हैं? तो स्थल व जल दोनों के साथ सीमा बनाते हैं, सबको पता होगा। ऑप्शन ए गुजरात और पश्चिम बंगाल जो है वो स्थल व जल दोनों के साथ सीमा बनाते हैं दोस्तों। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं, ये देखिए गुजरात है, ये गुजरात, गुजरात यहाँ पर पाकिस्तान के साथ स्थलीय सीमा का निर्धारण करता है और यहाँ पर जलीय सीमा का निर्धारण करता है, ठीक है, इस भाग में। और यहाँ पर बात करें ये वेस्ट बंगाल बांग्लादेश के साथ स्थलीय सीमा और यहाँ पर ये जलीय सीमा का भी निर्धारण करता है, ठीक। तो यहाँ पर गुजरात और पश्चिम बंगाल इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे प्रश्न पर चर्चा करते हैं। भारत के केंद्र शासित प्रदेशों की जलीय सीमा की लंबाई के संदर्भ में अवरोही क्रम कौन सा है? अवरोही क्रम होता है दोस्तों घटता हुआ, क्या होता है? घटता क्रम, ठीक है, तो इसको याद रखेंगे, घटता क्रम। आरोही क्रम मतलब बढ़ता क्रम, घटता क्रम मतलब ज्यादा से कम की ओर घट रहा है, ठीक, और बढ़ता क्रम मतलब कम से ज्यादा की ओर। तो यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे ज्यादा तो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, एकदम सही है, और उसके बाद लक्षद्वीप है, उसके बाद पुडुचेरी है, उसके बाद दमन व द्वीप है। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा इस प्रश्न का, ठीक। तो हम याद रखिएगा सातवां नंबर, सबसे ज्यादा केंद्र शासित प्रदेशों में जलीय सीमा का निर्धारण करता है अंडमान निकोबार और कम बनाते हैं दमन व दीव। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। निम्न नगरों में कौन सा कर्क रेखा के निकट है? निम्न नगरों में कौन सा कर्क रेखा के निकट है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों कोलकाता। कोलकाता लगभग 22 डिग्री 33 मिनट पर स्थित है और कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री के आसपास जो है वो स्थित है। और बाकी सभी का जो विस्तार है अक्षांशी वो दूर है दोस्तों। कोलकाता इसका सही आंसर होगा, इसको आप याद रखेंगे, पूछा गया प्रश्न है। चलिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला देखिए, भारत का त्रिपुरा राज्य तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, बिल्कुल सही बात है, आप सभी जानते ही हैं। भारत के पांच राज्यों की सीमा बांग्लादेश से लगती है, ये भी बिल्कुल सही बात है। त्रिपुरा बांग्लादेश के साथ सीमा को शून्य रेखा कहा जाता है, ये भी तीनों ही आंसर सही है दोस्तों। इसमें तो कौन से कथन सत्य है बताना है, तो तीनों उपयुक्त सभी इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये है हमारा जो सीमा रेखा का निर्धारण करता है, ये है बंगाल, ये बांग्लादेश। और ये बांग्लादेश देखिए त्रिपुरा के तीनों ओर से घिरा हुआ है बांग्लादेश, ये आप देख पा रहे होंगे जहां पर कर्सर है, ठीक। ये बांग्लादेश पूरा तीनों ओर से घिरा हुआ है। और बांग्लादेश ये पश्चिम बंगाल के साथ सीमा रेखा बनाता है, असम के साथ सीमा रेखा बनाता है, मेघालय के साथ सीमा रेखा बनाता है, त्रिपुरा के साथ और मिजोरम के साथ। तो ये पांच राज्यों के साथ सीमा रेखा का निर्धारण करता है, तो ये आपको ध्यान होगा। चलिए आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? भारत का अक्षांशीय विस्तार आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश है। यदि मुख्य भूमि की बात करें तो भारत का अक्षांशीय विस्तार इतना है दोस्तों, ठीक। भारत के अक्षांशीय विस्तार का अंतर उनतीस डिग्री अट्ठारह मिनट है, तो इसमें से घटा दीजिए सैंतीस डिग्री सिक्स मिनट में आठ डिग्री और ये हमारा छः कितना चार मिनट को घटा दीजिए तो चार में गया दो बचेगा, ये नौ बचेगा और यहाँ पर दो, तो उनतीस डिग्री दो मिनट बचेगा, ठीक। तो ये अक्षांशीय विस्तार का अंतर तो इतना फिलहाल नहीं है, आगे देखते हैं। भारत का देशांतरी विस्तार अड़सठ डिग्री साठ मिनट से संतावन संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर है, बिल्कुल सही बात है। भारत के देशांतरी विस्तार का अंतर इतना है, तो इसका दोनों का सेम एक बार देख लेते हैं। 97 डिग्री 25 मिनट्स में से घटा दीजिए 68 डिग्री और 7 मिनट, तो यहाँ पर पाँच में सात जाएगा दोस्तों तो बचेगा आठ और ये बचेगा एक, और यहाँ पर बचेगा नाइन, यहाँ आ गया और ये टू, तो ये बिल्कुल उनतीस डिग्री अट्ठारह मिनट, ये स्टेटमेंट सही है। देशांतरी विस्तार का अंतर इतना है दोस्तों, ठीक है, आप निकाल लीजिएगा। तो यहाँ पर क्या पूछा है, असत्य कथन बताना है, तो ऑप्शन बी इसका असत्य कथन होगा, ठीक, हमारा आंसर होगा ऑप्शन बी। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। ये इसका अक्षांशीय विस्तार है दोस्तों, आपको पता है, ठीक है, किबिथु अरुणाचल प्रदेश पूर्वोत्तर बिंदु, और यहाँ पर गौर मोता गुहार मोती कहा जाता है इसको अड़सठ डिग्री सात मिनट पर, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। ऐसा कौन सा राज्य है जो भारत के पूर्वी एवं पश्चिमी तटीय सीमा का निर्धारण करता है? ठीक, तो यहाँ पर ऑप्शन ये ए है, यहाँ पर ऑप्शन ए तमिलनाडु इसका सही आंसर होगा। कौन सा? तमिलनाडु, इसको ध्यान रखेंगे, तमिलनाडु इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। ऐसा कौन सा राज्य है जो भारत के पूर्वी एवं पश्चिमी तटीय सीमा रेखा का निर्धारण करता है? तो वो है तमिलनाडु, ठीक। चलिए आगे बात करते हैं, निम्नलिखित में से सर्वाधिक जलीय सीमा किसकी है? देखिए प्रश्न को ढंग से पढ़ के ध्यान देंगे। अंडमान निकोबार द्वीप, गुजरात, आंध्र प्रदेश व दमन और दीव। ऐसे प्रश्न में स्टूडेंट अधिकतर चांस लेते हैं और गुजरात को झट से मार देते हैं, जबकि गुजरात जो है वो मुख्य भूमि की मुख्य भूमि का जो है वो सबसे ज्यादा जलीय सीमा बनाता है। यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश भी है, तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह का जो है वो सबसे ज्यादा जलीय सीमा बनाता है, क्योंकि बहुत सारे द्वीप ऐसे ऐसे फैले हुए हैं और इन सब का जलीय सीमा सबसे ज्यादा है। लगभग उन्नीस सौ बैसठ लगभग किलोमीटर के आसपास है, इसको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये जो है वो आंसर हो जाएगा हमारा अंडमान निकोबार द्वीप। आप क्वेश्चन को ढंग से पढ़ें और उसके बाद आंसर दें। निम्नलिखित में से न्यूनतम जलीय सीमा किसकी है? तो यहाँ पर भी केंद्र शासित प्रदेश है, तो याद रखेगा दमन व दीव, दमन व दीव की जलीय सीमा सबसे कम है, नहीं होता तो गोवा। क्लियर है, याद रखिएगा, ठीक। मुख्य भूमि होता तो गोवा, लेकिन यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश है तो दमन व दीव इसका सही आंसर होगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारत का दक्षिणतम अक्षांश आठ डिग्री चार मिनट है। बिल्कुल अगर हम लोग मुख्य भूमि में देखें तो आठ डिग्री चार मिनट है। भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा कॉल कहलाता है। ये स्टेटमेंट गलत है दोस्तों, दक्षिणतम बिंदु इंदिरा कॉल नहीं कहलाता है, ये उत्तरतम बिंदु कहलाता है। दक्षिणतम तो केप कमोरिन कहलाता है जो कन्याकुमारी दक्षिणतम छोर पर स्थित है। तो आप ये स्टेटमेंट ये ये गलत डला है दोस्तों, वन है, ये टू है और ये थ्री है, नंबरिंग इसमें गलत हुई है, इसको ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर टू नंबर का जो है वो गलत है, बाकी वन और थ्री ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर क्या पूछा है, असत्य कथन पूछा है। देखिए यहाँ पर असत्य पूछ दिया, असत्य एक ही है, दो, तो केवल दो हमारा यहाँ पर सही आंसर होगा। प्रश्न को ढंग से पढ़ें फिर उत्तर दें, जल्दबाजी करेंगे तो गलती होने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाएंगे, ठीक है। देखिए ये उत्तरतम जो बिंदु है वो है वो कहलाता है इंदिरा कॉल, ठीक है, जो 37 डिग्री 6 मिनट पे है, लद्दाख में स्थित है, वो कहलाता है इंदिरा कॉल। और पूर्वोत्तम बिंदु जो है वो किबिथू अरुणाचल प्रदेश, वलांगू और eighty, sixty eight degree seven minute Gaur Mota Guhar Moti जिसको कहा जाता है गुजरात में स्थित है। और सबसे दक्षिणतम बिंदु जो है वो कहलाता है मुख्य भूमि, मुख्य भूमिका कैप कैमोरिन कन्याकुमारी, ठीक। और अगर हम लोग द्वीपों को भी शामिल कर लें तो ये ग्रेट निकोबार में स्थित है दोस्तों, इंदिरा पॉइंट कहलाता है, इंदिरा बिंदु ये कहलाता है, या पार्सन पॉइंट भी इसको कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। भारत के राज्यों की जलीय सीमा की लंबाई के संदर्भ में अवरोही क्रम बताना है। यहाँ पर राज्यों की बात की जा रही है दोस्तों, मतलब मुख्य भूमि, अवरोही मतलब घटते हुए क्रम में, ठीक है, अवरोही मतलब घटते हुए क्रम में बताना है, मतलब सबसे जो ज्यादा है वो पहले आएगा और सबसे ज्यादा जो है वो आप सभी जानते हैं गुजरात में है, तो गुजरात आपको दिख रहा होगा। अब इसको याद रखने के लिए आपको एक सूत्र याद रखना है दोस्तों, एक शॉर्टकट है गेट, ठीक है, गुजरात, आंध्र प्रदेश, फिर तमिलनाडु, आप कभी नहीं भूलेंगे, आप इसको याद रखेंगे गेट को, ठीक है। तो यहाँ पर गुजरात है, फिर आंध्र प्रदेश है, फिर तमिलनाडु, एक ही आंसर दिख रहा है, फिर महाराष्ट्र और केरल, तो यही हमारा जो है वो करेक्ट आंसर होगा।
पंद्रह का बी। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न पर चर्चा करते हैं। भारत और चीन की उत्तर पूर्वी सीमा का सीमांकन कौन सी रेखा करती है? भारत और चीन के बीच कौन सी रेखा इसका चिन्हांकन करती है दोस्तों? तो डूरंड रेखा, रेडक्लिफ रेखा, मैकमोहन रेखा। तो इसका सही आंसर होगा मैकमोहन रेखा। कौन सा? मैकमोहन रेखा। ठीक है, भारत और चीन के बीच जो स्थित है वो मैकमोहन रेखा कहलाती है। कौन से भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से स्पर्श करती है? तो भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा जो है वो अरुणाचल प्रदेश की म्यांमार से सबसे ज्यादा स्पर्श करती है दोस्तों। तो ऑप्शन हमारा बी इसका राइट आंसर होगा। ठीक, आप आंसर लगाते जाएंगे और आपका जो है वो बिल्कुल सही होते जाएगा, तो आप समझ जाइएगा। डूरंड लाइन किसके साथ भारत की सीमा निर्धारित करती है? डूरंड लाइन अफगानिस्तान के साथ, नेपाल के साथ, बर्मा के साथ, तिब्बत के साथ। तो ये दोस्तों ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अफगानिस्तान के साथ डूरंड लाइन जो है वो सीमा रेखा निर्धारित करती है, डूरंड लाइन भारत और अफगानिस्तान के बीच में। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, भारत के निम्नलिखित राज्यों के समूह में से कौन सा समूह पाकिस्तान से सीमा बनाता है? देखिए, जम्मू कश्मीर बनाता है, हिमाचल प्रदेश। अच्छा, ये ओल्ड क्वेश्चन है दोस्तों, ये पुराना प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, तो इसको अभी लेटेस्ट में इसमें उसका जिक्र नहीं है, तो उसके हिसाब से मैं आंसर इसमें हम बता देते हैं। तो हिमाचल प्रदेश जो है इसके साथ सीमा रेखा नहीं बनाती, पंजाब और राजस्थान बनाती है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, पंजाब बनाता है, जम्मू कश्मीर बनाता है, राजस्थान और गुजरात। ठीक, तो ये दोनों इसके साथ सीमा रेखा बनाते हैं, तो यही मेरे ख्याल से आंसर होना चाहिए। यहाँ की पंजाब हरियाणा नहीं बनाता है, पंजाब हिमाचल प्रदेश नहीं बनाता है, तो ऑप्शन बी इसका। ये पुराना प्रश्न है, पुराना जो आया हुआ प्रश्न है प्रीवियस ईयर का, तो उसके हिसाब से इसका आंसर जो होगा पुराने पेपर के हिसाब से ढंग से ध्यान रखेंगे, क्या होगा? बी होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न है और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, असम भूटान तथा बांग्लादेश की सीमाओं से लगा हुआ है। तो असम जो है दोस्तों वो भूटान और बांग्लादेश की सीमाओं से लगा हुआ है, बिल्कुल सही है, ये असम और भूटान के भूटान और बांग्लादेश की सीमा से लगता है। पश्चिम बंगाल भूटान और नेपाल की सीमाओं से लगा हुआ है, ये भी बिल्कुल सही है। मिजोरम बांग्लादेश तथा म्यांमार की सीमाओं से लगा हुआ है, मिजोरम बांग्लादेश तथा म्यांमार की सीमाओं से लगा हुआ है, ये भी सही है दोस्तों। तीनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है?
तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा। एक, दो व तीन, तीनों ही प्रश्न सही हैं। ठीक है, तो ये आज के थे दोस्तों, ये फर्स्ट पार्ट था आज के क्वेश्चन का। ठीक है, ये 20 क्वेश्चन की सीरीज थी आपके सामने। इसका सेकंड पार्ट भी आएगा जिसमें इसी भारत के भौगोलिक स्थिति एवं विस्तार और उसके सीमावर्ती राज्यों से प्रश्न और लेंगे हम लोग, जो और प्रश्न छूटे हुए हैं या आए हुए हैं उसको। ठीक, यदि एक सेशन अच्छा लगा हो दोस्तों तो इसको जरूर लाइक करें और कमेंट्स करें जो भी आपको इसमें जानकारी चाहिए होगी। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, धन्यवाद।